खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस खास बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अंशिका पाठक। ये बुलेटिन खास इसीलिए है क्योंकि हमारे देश भर के रिपोर्टर्स हमारे साथ जुड़ते हैं जो अपने अपने राज्य के बारे में हर बड़ी खबर से आपको रूबरू कराएंगे। पूरे दिन क्या क्या होने वाला है और किस बड़ी खबर पर नजर रहेगी, चाहे वो राजनीतिक जगत की खबर हो, क्राइम की खबर हो या फिर कोई और, हर खबर आप तक हमारे रिपोर्टर्स पहुंचाएंगे और साथ ही साथ तमाम चीजों को लेकर हम चर्चा भी करेंगे। हर राज्य में मौजूदा हालात कैसे हैं, क्या हो रहा है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो सीधे आपको लिए चलते हैं हमारे रिपोर्टर्स के पास। इस वक्त हमारे साथ वो जुड़ गए हैं तमाम बातचीत के लिए। ये चार रिपोर्टर्स हमारे, आ, सबसे पहले श्रीकांत प्रत्यूष बिहार से रेजिडेंट एडिटर हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो वहीं शरद व्यास मध्य प्रदेश से संवाददाता हमारे जुड़ गए हैं। आ, बात करें उत्तर प्रदेश की तो पंकज चतुर्वेदी हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमारे संवाददाता, और राजस्थान से अरविंद पालावत हमारे संवाददाता जुड़े हुए हैं। सबसे पहले श्रीकांत, मैं आपके पास आना चाहूंगी, क्या कुछ बिहार की बड़ी खबरें हैं और मजदूरों को लेकर क्या खबरें सामने आ रही हैं, कितनी ट्रेनें पहुंची हैं, कितने मजदूर पहुंचे हैं?
देखिए, आपको पता है कि दो दिन पहले एक ट्रेन आई थी बिहार और उसमें बारह सौ से ज़्यादा मजदूर आए थे।
हम्म
आज सुबह पाँच बजे एक ट्रेन पहुंची है बरौनी रेलवे स्टेशन पर और उसमें कोटा से छात्र लाए गए हैं, उनकी संख्या भी बारह सौ से ज़्यादा है।
जी
तो अब छात्रों को, प्रवासी मजदूरों को लाने का काम शुरू हो गया है और जैसे ही काम शुरू हुआ है, जो प्रवासी मजदूर बाहर फंसे हुए हैं, जो छात्र बाहर फंसे हुए हैं, कि उनकी उम्मीदें ज़्यादा जग गई हैं और वो लगातार मांग कर रहे हैं कि उनको भी लाया जाए।
जी हम्म
लेकिन हर दिन अगर दो तीन ट्रेनें आएंगी तो मुश्किल से तीन हज़ार लोग आ पाएंगे और इस रफ्तार से अगर लोगों को लाने का काम जारी रहा तो मानकर चलिए कि पंद्रह दिन में पचास हज़ार साठ हज़ार लोग ही आ पाएंगे। दरअसल लोगों को लाने में परेशानी ये है कि जो लोग बाहर से लाए जा रहे हैं उनकी स्क्रीनिंग करनी है, उनका हेल्थ परीक्षण करना है, उनको क्वारंटाइन में कई दिन तक रखना है, उनके खाने पीने की व्यवस्था करना है। तो बगैर व्यवस्था के सरकार एक साथ लाखों लोगों को ला भी नहीं सकती है, ये समस्या है।
हम्म बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात है कि दिल्ली एन सी आर में लाखों मजदूर बिहार के, उत्तर प्रदेश के फंसे हुए हैं। हर राज्यों से मजदूरों को लाया जा रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश की सरकार और बिहार की सरकार ने अभी तक दिल्ली एन सी आर से अपने मजदूरों को लाने के लिए किसी ट्रेन की मांग नहीं की है। तो जो एन सी आर और दिल्ली में रहने वाले बिहारी मजदूर हैं वो भी लगातार वीडियो बनाकर गुहार लगा रहे हैं कि उनको भी वापस बुलाया जाए।
हम्म हम्म
तो मजदूरों को बुलाने का काम शुरू हो चुका है। इसको आप एक प्रतीकात्मक कार्रवाई मानिए, यानी सरकार ये बताना चाहती है, जताना चाहती है कि मजदूरों को लेकर वो चिंतित है, लेकिन सच्चाई ये है कि लाखों मजदूरों को अपने पास वो बुलाने में सक्षम नहीं है। अगर आ जाएंगे तो उनको उनके खाने पीने की व्यवस्था करने, उनके इलाज की व्यवस्था करने, उनके स्क्रीनिंग की व्यवस्था करने, उनको क्वारंटाइन में रखे जाने की व्यवस्था करने में राज्य सरकार सक्षम नहीं है। लेकिन राज्य सरकार कह रही है कि जो जितने लोग आएंगे सबके लिए व्यवस्था किया जा चुका है। बिहार में सात हज़ार से ज़्यादा क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं और उन्हीं क्वारंटाइन सेंटरों पर मजदूरों को, छात्रों को रखा जा रहा है। लेकिन एन सी आर के मजदूर लगातार मांग कर रहे हैं कि उनको वापस बुलाया जाए। बिहार में जहां तक संक्रमण का की बात है वो काफ़ी तेज़ रफ्तार से बढ़ रही है। कल छत्तीस कोरोना पॉजिटिव के नए केस सामने आए थे और इसके साथ ही बिहार में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर पाँच सौ सत्रह के आंकड़े पर पहुंच गई है। तो बिहार में संक्रमण काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। मुंगेर सबसे बड़ा हॉटस्पॉट बना हुआ है, वो लगता है चीन का वुहान बन जाएगा। एक सौ दो कोरोना पॉजिटिव मरीज वहां पर सामने आए हैं। बक्सर जहां पर एक सप्ताह पहले एक भी मरीज नहीं था, वहां भी तिरपन कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं। रोहतास में भी बावन आ चुके हैं, पटना में चौवालीस कोरोना पॉजिटिव आ चुके हैं। तो बिहार सरकार ने जो लॉकडाउन जीरो थ्री में छूट दी गई है केंद्र सरकार द्वारा, उसको मानने से इनकार कर दिया है। बिहार सरकार ने कहा है कि बिहार में कोई ग्रीन जोन नहीं होगा, बिहार में सब रेड जोन है, ऑरेंज जोन है और कहीं भी कोई छूट नहीं दी जाएगी। पहले जैसे लॉकडाउन में सख्ती किया जा रहा था वही सख्ती कायम रहेगी। पूरे बिहार में सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक कर्फ्यू रहेगा, बिहार के डी जी पी गुप्तेश्वर पांडे ने ऐलान कर दिया है। तो बिहार में संक्रमण का खतरा बढ़ता जा रहा है और इसको लेकर सरकार काफ़ी सचेत है। और संक्रमण का खतरा तो भयानक है ही, संक्रमण पर, कोरोना पर राजनीति भी शुरू हो गई है। आपको पता है कि लगातार तेजस्वी यादव हम हमला कर रहे थे सरकार पर कि प्रवासी मजदूरों को चिंता नहीं कर रही है, छात्रों को चिंता नहीं कर रही है। बी जे पी के नेता भी नीतीश कुमार पर निशाना साध रहे थे, लेकिन अब बी जे पी में भी राजनीति शुरू हो गई है। अब कौन किसके कहने पर ट्रेन, विशेष ट्रेनें शुरू हुई, इसको लेकर राजनीति शुरू हो गई है। सुशील मोदी का खेमा सुशील मोदी को श्रेय दे रहा है, वहीं दूसरा बी जे पी का खेमा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल को दे रहा है क्रेडिट। तो श्रेय लेने की होड़ मच गई है बिहार में भी। तो राजनीति जारी है बिहार में कोरोना पर। जी
बिल्कुल श्रीकांत, लगातार हम यही देख रहे हैं कि एक तरफ जहां कोरोना की मार झेल रहा है पूरा हिंदुस्तान, तो दूसरी तरफ पॉलिटिशियंस ऐसे हैं, राजनेता ऐसे हैं जो राजनीति करने में बाज नहीं आ रहे। शरद व्यास के पास मैं सीधे जाऊंगी मध्य प्रदेश। शरद, मध्य प्रदेश की क्या कुछ बड़ी खबरें रहेंगी, किस पर हमारी नजर रहेगी और मजदूरों को लेकर ताजा अपडेट क्या है कोरोना वायरस को लेकर भी?
देखिए, मध्य प्रदेश में इकतीस ट्रेनें चलाई जा रही हैं और उनकी शुरुआत आज से हो चुकी है। तकरीबन डेढ़ लाख मजदूर हैं जो कि अलग अलग राज्यों में हैं। तो इकतीस ट्रेन के हिसाब से यदि हम देखेंगे और एक ट्रेन में सात सौ मजदूरों के यदि हम यदि संख्या का अनुमान लगाते हैं तो तकरीबन एक दिन में बाईस हजार मजदूरों को मध्य प्रदेश में लाया जाएगा जो अलग अलग जगहों पर। इस हिसाब से यदि मान के चले तो तकरीबन पाँच दिन लगेंगे और पाँच दिनों में तकरीबन एक से डेढ़ लाख मजदूर जो है पाँच से छः दिनों में अपने अपने गंतव्य स्थान यानी कि मध्य प्रदेश में पहुंच जाएंगे और जहां पर रहते हैं वो। तो ये व्यवस्था मध्य प्रदेश की तरफ से की गई है और इन सभी व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से चलाने के लिए नोडल अधिकारी बना दिए गए। हालांकि इस बीच में एक जरूर खबर आई थी कि पैसे लिए गए हैं मजदूरों से, किराया यहाँ पर वसूला गया है कि टिकट का। उसके बाद यहाँ पर मुख्यमंत्री ने इसको गंभीरता से लिया और गंभीरता से लेने के बाद जो संबंधित अधिकारी थे उनके ऊपर उनको फटकार लगाते हुए पूरे जितने भी मजदूर और जो मजदूर वर्ग दोबारा से लौट रहा है उनका खर्चा खुद सरकार ने वहन करने का निर्णय लिया है और इसी निर्णय के आधार पर आगामी समय में जितने भी मजदूर आएंगे उनका सभी का खर्चा सरकार वहन करेगी, उनके रहने खाने की व्यवस्था का भी खर्चा सरकारी वहन करेगी। सबसे महत्वपूर्ण कदम मध्य प्रदेश के द्वारा या सरकार के द्वारा लिया गया। लेकिन इस बीच में राजनीति भी कहीं अछूती नहीं है। इस बीच में कमलनाथ ने, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने सीधे तौर पर आरोप लगाया कि ये व्यवस्थाएं बिल्कुल पुख्ता नहीं है और इन व्यवस्थाओं को और पुख्ता किया जाना चाहिए, क्योंकि आगामी समय में चुनाव भी होने हैं, पच्चीस विधानसभा सीटों के ऊपर उपचुनाव होने हैं, तो इस उपचुनाव को लेकर भी सियासत तेज हो चुकी है। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कमलनाथ ने और प्रेस कॉन्फ्रेंस में चुनौती देते हुए कहा है कि आगामी समय में बीस से बाईस सीटें मध्य प्रदेश में कांग्रेस के खाते में जा रही है, जिसके बाद एक बार फिर से सरकार का तख्ता पलट हो सकता है। तो इस बीच में एक राजनीति भी शुरू हुई है। कोरोना के आंकड़ों की बात करें तो अट्ठाईस सौ से ज्यादा, अट्ठाईस सौ इक्यावन कोरोना के मरीज मध्य प्रदेश में हो चुके हैं। मरने वालों की संख्या एक सौ सत्तावन हो चुकी है और सबसे ज्यादा मरने वाले सतहत्तर लोग इंदौर के हैं, उसके बाद तीस लोग उज्जैन के हैं और पंद्रह भोपाल के। तो इस तरह से तीनों जो जिले हैं, महत्वपूर्ण जिले हैं, इन तीनों में मरने वालों की संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और कोरोना पॉजिटिव मरीजों के आंकड़े भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक चिंता का विषय ज़रूर मध्य प्रदेश के लिए अभी बना हुआ है। हालांकि सत्रह जिले भी पूर्ण रूप से कोरोना के संक्रमण से अछूते हैं, उसमें किसी प्रकार के कोरोना का कोई मरीज नहीं है। इस बीच में जो चार तारीख से जो छूट देनी, जो आज से छूट देनी है, उस छूट में कई जगहों पर जो ग्रीन जोन है, ऑरेंज जोन है, उनमें छूट देने की बात कही गई है, लेकिन रेड जोन में किसी प्रकार की छूट नहीं दी जाएगी।
जी हम्म एक सवाल मेरा और है शरद जी, शराब की दुकानों को ही लेकर है कि फिलहाल क्या कुछ कहा जा रहा है?
आज मुख्यमंत्री शराब की दुकान जो है सबसे महत्वपूर्ण है।
ग्यारह बजे जो बैठक होने वाली है शराब ठेकेदारों को लेकर, उसको क्या उसको लेकर क्या अपडेट मिल रहा है अभी?
देखिए, शराब की दुकानों को लेकर पूरे मध्य प्रदेश में चूंकि एक ईयरली एक ठेके दिए जाते हैं जिसके अंदर टेंडर भरे जाते हैं, जिसके अंदर अप्रैल माह से लेकर अगले माह के इकतीस मार्च तक का टेंडर होता है, अगले साल की इकतीस मार्च तक का टेंडर होता है, जिसमें अप्रैल से शुरू होना था लेकिन शुरू नहीं हो पाया, जिससे प्रतिदिन तैंतीस करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है। इस हिसाब से इतने तैंतीस दिनों तक लगातार जो लॉकडाउन रहा है, इसमें नौ सौ करोड़ रुपए का राजस्व का नुकसान आबकारी विभाग को हुआ है। तो इसके बाद अब सभी शराब ठेकेदारों के साथ आज ग्यारह बजे बैठक होगी। इस बैठक के अंदर ये निर्णय लिया जाएगा कि जितने भी ग्रीन और ऑरेंज जोन में जितनी भी दुकानें हैं शराब की, उनको सुबह सात से लेकर रात के बारह बजे तक खोलने की अनुमति दी जाए। साथ ही साथ जो रेड जोन है उसके अंदर किस तरह की रणनीति हो सकती है, क्योंकि कल एक अधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री ने बैठक की थी शिवराज सिंह चौहान ने, इसमें कहा है कि नो जो संवेदनशील और जो रेड जोन के जिले हैं उनमें शराब की दुकान खोलने की अनुमति नहीं रहेगी, लेकिन बाकी जगहों पर शराब की दुकान खोलने की अनुमति मिल जाएगी।
हम्म
और संभवतः ग्यारह बजे के बाद जो बैठक होने जा रही है, ग्यारह बजे जो बैठक होगी इसके अंदर बैठक में एक महत्वपूर्ण निर्णय निकल कर आएगा, ताकि जो राजस्व का जो लगातार जो घाटा हो रहा है आबकारी विभाग को, वो घाटे को रिकवर किया जा सके। तो ये एक महत्वपूर्ण आज बैठक आज ये शिवराज सिंह चौहान करने जा रहे हैं।
हम्म जी आ, बिल्कुल।
जी।
अब सीधे चलेंगे उत्तर प्रदेश, जहां इस वक्त हमारे संवाददाता पंकज चतुर्वेदी हमारे साथ बने हुए। पंकज, यू पी की क्या कुछ बड़ी खबरें हैं और जिस तरीके से मैं शरद से बात कर रही थी शराब की दुकानों को लेकर, उसको लेकर क्या ताजा जानकारी मिल पा रही है?
देखिए, शराब की जहां तक बात है तो सरकार ने कल फैसला लिया है, उत्तर प्रदेश के सभी जोनों में शराब की दुकानें खोली जाएंगी। जो हॉट स्पॉट कंटोनमेंट जोन है वहां छोड़ करके एकल दुकान सिस्टम उत्तर प्रदेश सरकार ने लागू किया है। तो अलग अलग जगह में जो एक दुकान होगी वो दुकान खुलेगी, लेकिन उसके अनुपालन के लिए सोशल डिस्टेंसिंग कुछ शर्तें रखी गई हैं जिसको दुकानदारों को पालन करना होगा। चाहे सैनिटाइजर दुकान पे रखना होगा या फिर पाँच से ज़्यादा लोग दुकान पे इकट्ठा नहीं हो सकते हैं, आ, सफाई का विशेष ध्यान रखना होगा। ये सरकार ने निर्णय लिया है और इसका सबसे बड़ा कारण है कि उत्तर प्रदेश की जो राजस्व वित्तीय वर्ष के पहले महीने में आया है, जो प्रतिमाह औसतन बारह से पंद्रह हजार करोड़ होता था, वो घट करके दो हज़ार बारह करोड़ हुआ है, जिसका सबसे बड़ा कारण लॉकडाउन के दौरान आ, सभी चीज़ें चूँकि बंद थीं, चाहे वो खनन से संबंधित हो, परिवहन की हो या आबकारी हो या निबंधक हो।
हम्म हम्म
तो ऐसे में सरकार ने इस सभी ए, खास करके ऐसे महत्वपूर्ण विभागों से निर्णय लिया है जहां पे सरकार का राजस्व सबसे ज़्यादा था।
हम्म
इसके साथ साथ सरकार ने इकोनॉमिक्स जोन बनाया है। अगर रेड जोन में भी जो रेड जिले हैं वहाँ भी अगर औद्योगिक क्षेत्र हैं, छोटे उद्योग कल कारखाने, तो वहाँ भी खुलने की इजाज़त दे दी है। तैंतीस प्रतिशत लोगों के साथ उनकी पहले थर्मल स्क्रीनिंग होगी और फिर उनको खोला जाएगा। सरकार ने यह भी निर्णय लिया है कि मजदूर और आपस में जो आ, खास करके जो जिनका उद्योग कल कारखाने हैं या जिनके उद्योग चलते हैं, अगर वो बात करें मजदूर आठ घंटा से ज़्यादा काम करने के लिए तैयार हो जाए तो सरकार इसकी भी परमिशन देगी, क्योंकि ज़्यादा आवाजाही नहीं होगी। दूसरी तरफ कोरोना से संबंधित संक्रमित मरीजों की संख्या उत्तर प्रदेश में लगातार जो आंकड़े हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ करके आज छब कल छब्बीस सौ पचास हो गया। हालांकि अभी मेडिकल बुलेटिन आना बाकी है आज सुबह की, लेकिन कल एक सौ पचास से ज़्यादा कोरोना संक्रमित के मरीज निकले, जिसमें आगरा एक बार फिर से सबसे ज़्यादा जो हॉट स्पॉट डिस्ट्रिक्ट है, आंकड़े जहां पे पाँच सौ क्रॉस कर गए हैं, वो चिंताजनक है।
हम्म
और उत्तर प्रदेश बीस ऐसे देश के जो कोरोना संक्रमित जिले चुने गए हैं जहाँ केंद्रीय टीम आएगी, उसमें उत्तर प्रदेश के दो जिले आगरा और लखनऊ भी शामिल है। सबसे ज़्यादा आगरा में पाँच सौ से ज़्यादा केस हैं, जबकि लखनऊ में दो सौ से ज़्यादा कोरोना संक्रमित के केस हैं। लखनऊ में कल एक चिंताजनक बात और सामने आई, जो सब्जी वाले थे, फल वाले थे कैसरबाग मंडी में, उनको कोरोना संक्रमित पाया गया है। फिलहाल उनको आइसोलेट किया गया है, लेकिन उनके संपर्क में कौन कौन आए हैं इसको लेकर के थोड़ी दिक्कत हो रही है, क्योंकि सब्जी जो बेचते हैं उनके आसपास जो भी खरीदने आते हैं उनकी जो ट्रेवल हिस्ट्री है वो थोड़ी ढूंढनी मुश्किल होगी।
हम्म
उसको लेकर के सरकार मशक्कत कर बड़े पैमानों पैमाने पे जो दूसरे राज्यों में मजदूर फंसे हुए हैं उनको लाने के लिए प्रबंध लगातार कर रही है, चाहे वो उत्तराखंड से हो या एम पी से हो। अब नासिक के अलावा कई अन्य राज्यों से उत्तर प्रदेश के लिए कल ट्रेनें कल से आज तक करीब पाँच ट्रेनें आ चुकी हैं, जिनकी सबकी थर्मल स्क्रीनिंग करने के बाद उनके होम डिस्ट्रिक्ट में भेजा गया है।
हम्म
और जिनको थोड़े बहुत लक्षण नजर आए, जो कल नासिक से ट्रेन आठ सौ इकतीस लोगों को लेकर के आई थी, उसमें एक व्यक्ति को लक्षण बुखार आया तो उनको क्वारंटाइन कर दिया गया।
जी हम्म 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 हम्म
बाकी लोगों को उनके गृह जनपद में भेजकर क्वारंटाइन कराने के निर्देश दिए हैं।
हम्म हम्म
वहां जांच होने के बाद उनको घर भेजा जाएगा।
हम्म
और मुख्यमंत्री ने ये भी निर्णय लिया है, जो भी मजदूर प्रदेश से दूसरे राज्यों से आ रहे हैं, थर्मल स्क्रीनिंग और क्वारंटाइन के बाद जब घर जाएंगे तो उनको राशन की पर्याप्त व्यवस्था फ्री में सरकार देगी।
हम्म जी हम्म तो लगातार हमारे रिपोर्टर्स अपने अपने राज्यों की बड़ी खबरें आप तक पहुंचा रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, क्या कुछ ताज़ा अपडेट है मजदूरों को लेकर, कोरोना वायरस को लेकर, वो भी हम आपको बता रहे हैं। अब सीधा रुख करेंगे राजस्थान का। अरविंद, राजस्थान के क्या कुछ हालात है इस वक्त, थ्री पॉइंट ज़ीरो को लेकर क्या कुछ तैयारी की गई है लॉकडाउन के मद्देनजर, और कोरोना वायरस को लेकर क्या ताज़ा अपडेट है?
जी बिल्कुल, देखिए लॉकडाउन थ्री पॉइंट ज़ीरो जो है वो आज से स्टार्ट हो चुका है और सत्रह मई तक ये जारी रहेगा। ऐसी स्थिति में लगातार जो तैयारियां हैं वो पहले से की जा रही थी और गृह विभाग ने आ, कल शाम को एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और उसमें विस्तृत गाइडलाइन यहाँ पर दी गई है और बताया गया है कि किस तरह से लॉकडाउन थ्री पॉइंट ज़ीरो में थ्री पॉइंट ज़ीरो में जो जनजीवन है लोगों का वो किस तरह से रहेगा। तीन जोन जो केंद्र सरकार ने बांटे थे, रेड, ऑरेंज और ग्रीन, वे तीन जोन यहाँ पर रहेंगे और ऐसी स्थिति में इन जोन के लिए अलग अलग व्यवस्थाएं यहाँ पर की गई है।
हम्म
यदि बात करें रेड जोन में और ऑरेंज और ग्रीन जोन में लगभग जो व्यवस्थाएं हैं उसमें केवल इतना फर्क रहेगा कि रेड जोन के अंदर जो व्हीकल्स हैं उसमें संख्या निर्धारित कर दी गई है कि कितने लोग वहां पर एक व्हीकल में बैठ सकेंगे। ग्रीन जोन में हालांकि रिलीफ है और अलग अलग जो जोन है उसके उस, उसके हिसाब से अलग अलग जो सवारियों की संख्या है हर एक व्हीकल पर वो निर्धारित की गई है। और आ, साथ ही दूसरी बड़ी बात यदि करते हैं तो शराब की जो दुकानें हैं वो आज से यहाँ राजस्थान में खुल जाएंगी और इसके साथ ही वहां पर जो सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने की बात यहाँ पर गृह विभाग की ओर से कही गई है।
हम्म
साथ ही जो पान मसाला है, गुटखा है, इनकी जो दुकानें हैं वो पूरी तरह से प्रतिबंधित रहेंगी, उनमें किसी तरह की रियायत यहाँ पर नहीं होगी।
हम्म
पान मसाले की जो दुकानें हैं वो यहाँ पर नहीं खुलेगी।
हम्म
तो वहीं यदि कोरोना को लेकर के बात करते हैं तो कोरोना के लगातार जो मरीजों की संख्या है वो यहाँ पर बढ़ती जा रही है और पहले जिस तरह से जयपुर और जोधपुर में लगातार मरीज सामने आ रहे थे तो अब एक बड़ी चिंता का विषय चित्तौड़गढ़ भी बन रहा है।
हम्म
चित्तौड़गढ़ में कल चालीस नए पॉजिटिव मरीज आए, साथ ही पूरे राजस्थान में कल एक सौ चौदह पॉजिटिव मरीज यहाँ पर आए, जिसमें संख्या जो है वो दो हजार आठ सौ छियासी यहाँ पर हो चुकी है और उनतीस जो जिले हैं वो कोरोना की जद में।
हम्म
ऐसी स्थिति में कहा जा सकता है लगातार जो कोरोना पॉजिटिव मरीज हैं उनकी संख्या बढ़ रही है, जिसके कारण कहीं ना कहीं सरकार हो, प्रशासन हो, सब लोग यहाँ पर चिंतित नजर आ रहे हैं। हालांकि जो आर्थिक गतिविधियां हैं वो शुरू करना जरूरी थी। ऐसी स्थिति में आज से जो लॉकडाउन थ्री पॉइंट ज़ीरो है उसके तहत यहाँ पर छूट दी गई है, क्योंकि राज्य सरकार ने भी स्पष्ट कहा है कि काफी लंबे समय तक आर्थिक गतिविधियां बंद थी, ऐसे में राजस्व का भी नुकसान हुआ है और लोगों के पास भी अब जो काम उनको करना है, तो ऐसी स्थिति में जो आर्थिक गतिविधियां हैं उनको एक बार शुरू किया किया जाएगा। और लेकिन उसमें सोशल डिस्टेंसिंग की पूरी पालना की बात यहाँ पर कही गई है। जो प्राइवेट जो फर्म है, प्राइवेट जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहां पर तैंतीस फीसदी कर्मचारियों के साथ उन्हें अपना काम यहाँ पर शुरू करना होगा।
हम्म
और इस तरह से जो सरकारी ऑफिस है वहां पर उप सचिव स्तर के अधिकारी हैं उन सभी को वहां पर आना होगा, लेकिन जो अन्य कर्मचारी हैं उनमें से तैंतीस फीसदी को ही वहां पर प्रतिदिन बुलाया गया है। रोटेशन के आधार पर इन कर्मचारियों को वहां पर बुलाया गया है। जी अंशिका।
बिल्कुल अरविंद, और जिस तरीके से लगातार हम देख रहे हैं हर राज्य में सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर सख्ती से बात सामने आ रही है और कहा जा रहा है कि सख्ती से इसका पालन किया जाए। श्रीकांत, मैं एक बार फिर आपके पास आना चाहूंगी, आप लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। झारखंड को लेकर क्या खबरें सामने आ रही हैं, हिंद पीढ़ी के क्या ताज़ा अपडेट है?
देखिए, हिंद पीढ़ी में संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। पूरे झारखंड में एक सौ सत्रह पॉजिटिव केसेस सामने आ चुके हैं। अब तक अट्ठाईस मरीज ठीक हो चुके हैं। रविवार का दिन राहत का दिन था झारखंड सरकार के लिए, क्योंकि एक भी नया कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने नहीं आया और पांच जो कोरोना पॉजिटिव थे वो नेगेटिव हो गए हैं। तो ठीक होने वालों की संख्या भी ठीक ठाक है। झारखंड में अट्ठाईस लोग स्वस्थ होकर घर लौट के चुके हैं और टोटल संक्रमित एक सौ सत्रह लोग हैं। तो झारखंड में रविवार का दिन बहुत राहत वाला दिन रहा है, लेकिन जो हिंद पीढ़ी का इलाका है वो लगातार
हम्म
संक्रमण के शिकार में आता जा रहा है। सत्तर से ज़्यादा मामले तो हिंद पीढ़ी के ही हैं, तो हिंद पीढ़ी से ही पूरा संक्रमण फैल रहा है ऐसा मानना है।
हम्म
तो रांची को के हिंद पीढ़ी को पूरी तरह से सील कर दिया गया है, सी आर पी एफ के जवानों को तैनाती की गई है। रांची में भी, झारखंड में भी छात्रों का पहुंचना शुरू हो गया है, प्रवासी मजदूरों का पहुंचना शुरू हो गया है। तो हेमंत सरकार काफ़ी सतर्क है और खुद हेमंत निगरानी कर रहे हैं जो बाहर से मजदूर आ रहे हैं उनके खाने पीने की व्यवस्था हो, उनका स्क्रीनिंग ठीक से हो, उनको क्वारंटाइन करने की व्यवस्था ठीक हो। तो हेमंत बहुत एक्टिव दिख रहे हैं और खुद हर चीज़ की निगरानी कर रहे हैं। हालांकि वो केंद्र सरकार से लगातार मदद की मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि केंद्र अगर उनका ही पैसा दे दे जो बकाया है उसके पास, तो इस आपदा को चुनौती अवसर में बदल देंगे, यानी जो लोग संकट में फंसे हैं उनको किसी तरह का तकलीफ नहीं होने देंगे।
हम्म हम्म
झारखंड में वैसे भी हजारों की तादाद में दाल भात केंद्र चलाए जा रहे हैं, मुख्यमंत्री किचन शुरू की गई है योजना, और उसके तहत छः लाख से ज़्यादा लोग रोज़ खाना खा रहे हैं और खाने का स्तर, क्वालिटी भी बहुत ठीक ठाक है, तो लोग संतुष्ट हैं।
जी हम्म
लेकिन चुनौती तब बढ़ेगी जब बाहर से सारे प्रवासी मजदूर आ जाएंगे।
हम्म
आपको पता है कि बिहार में भी कोरोना को लेकर राजनीति काफ़ी तेज हो गई है। पहले तो विपक्ष ही नीतीश कुमार पर निशाना साध रहा था, हाल के दिनों में बी जे पी ने भी निशाना साधना शुरू कर दिया है और बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष खुद श्रेय ले रहे हैं कि उनके कहने पर केंद्र सरकार ने विशेष ट्रेनों की शुरुआत की है।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म जी
लेकिन सवाल उठता ये है कि तीन ट्रेनों से कितने मजदूर आ जाएंगे बिहार?
जी बिल्कुल
ये तो प्रतीकात्मक कार्रवाई हुई, यानी दिखावे की कार्रवाई हुई, क्योंकि लाखों की तादाद है उनकी, सत्ताईस लाख मजदूर हैं भारत के, बिहार के, भारत के विभिन्न कोनों में, और उनमें से अभी तक केवल बारह सौ आ पाए हैं।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो अंदाजा लगाइए कि अगले कितने महीने लगेंगे उनको बिहार लाने में।
बिल्कुल। और इन सब के बीच लगातार हर राज्य में मजदूरों के आने जाने का सिलसिला जारी है।
और मुझे लगता है लॉकडाउन खत्म होने के बाद उनको आने की जरूरत भी नहीं है।
आप सभी रिपोर्टर्स का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए जनतंत्र टीवी। नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.